आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है और आज के इस वीडियो में आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ इतिहास का very very important subjective questions कराने वाला हूँ। तो आप लोग वीडियो पर कंप्लीट बने रहिएगा और ये हमारा सब्जेक्टिव का लास्ट वीडियो है, क्योंकि इससे पहले मैंने आप लोगों को और सब्जेक्ट का पाँच वीडियो दे दिया है। अगर आपने हमारा पुराना वाला वीडियो नहीं देखा तो सबसे पहले आप लोग उसे देख लीजिए, जिसका लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इस वीडियो में आप लोगों को इतिहास का चैप्टर नंबर तेरह, चौदह और पंद्रह बताने वाला हूँ। देखिए हमारा जो चैप्टर नंबर तेरह और जो चैप्टर नंबर पंद्रह है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चैप्टर नंबर तेरह से तो भाई मैक्सिमम क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसका नाम है महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन, चैप्टर नंबर तेरह का। चैप्टर नंबर चौदह का नाम है विभाजन को समझना और चैप्टर नंबर पंद्रह का नाम है संविधान का निर्माण। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, हर एक को आप लोग देखिए, अच्छे तरीके से समझिए। एक बार अगर आप लोग वीडियो देख लेंगे ना तो आपका बेड़ा पार हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको हर एक क्वेश्चन का जो आंसर होगा बहुत ही सिंपल और ईजी लैंग्वेज में बताऊंगा, कोई भी यहाँ पर किताबी भाषा नहीं है। एक बार पढ़िए, बेड़ा पार, ठीक है। और इससे पहले मैंने जितना भी वीडियो दिया है हर एक वीडियो को देख लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग जो हमारे चैप्टर है महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन, इसके जितने भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन है हर एक को बात करेंगे यहाँ पर। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग महात्मा गांधी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि महात्मा गांधी का जो जन्म है दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर यानी कि गुजरात में हुआ था। इनके पिता का नाम करमचंद गांधी था, माता का नाम पुतलीबाई था, पत्नी का नाम कस्तूरबा था, ठीक है। इसके बाद आगे चलिए फटाफट देखिए क्या क्या है। महात्मा गांधी के अन्य नाम राष्ट्रपिता, बापू, मनु, ये सब इनका नाम था। अफ्रीका से भारत वापस कब आए थे तो उन्नीस सौ पंद्रह को आए थे। उन्नीस सौ पंद्रह को आने के बाद चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह को इन्होंने किया था, जो कि बिहार के चंपारण जिला में हुआ था और ये किसानों के लिए किया गया था। फिर खेड़ा सत्याग्रह होता है, ये उन्नीस सौ अठारह में गुजरात के खेड़ा जिला में हुआ था और ये भी किसानों के लिए हुआ था। फिर अहमदाबाद सत्याग्रह होता है, ये उन्नीस सौ अठारह में अहमदाबाद में हुआ था और ये मिल के मजदूरों के लिए किया गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट करिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन क्या कि चंपारण सत्याग्रह और खेड़ा सत्याग्रह पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, मतलब जो चंपारण सत्याग्रह जो खेड़ा सत्याग्रह है इसके बारे में लिखना है। दक्षिण अफ्रीका से भारत आने के बाद महात्मा गांधी ने सत्याग्रह आंदोलन पर जोर दिया। महात्मा गांधी ने सबसे पहला सत्याग्रह आंदोलन बिहार के चंपारण में शुरू किया। चंपारण सत्याग्रह क्या है भाई देख लो कि चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था। चंपारण बिहार राज्य में स्थित है। बिहार के चंपारण में तीन कठिया प्रथा प्रचलित थी, जिसके अंतर्गत किसानों को अपनी तीन बटा बीस भाग भूमि में नील की खेती करनी पड़ती थी, जो आप लोगों ने इंडिगो चैप्टर में पढ़ा था इंग्लिश में, तथा उसे अंग्रेजों द्वारा निर्धारित सस्ते दामों पर बेचना पड़ता था। चंपारण की जनता ने गांधी जी को चंपारण आने का निमंत्रण दिया। गांधी जी ने चंपारण जाकर किसानों की दुर्दशा देखी। सरकार ने उन्हें चंपारण छोड़ने का आदेश दिया, लेकिन गांधी जी ने आदेश मानने से इनकार कर दिया, क्योंकि गांधी जी एक ढीठ आदमी था, ठीक है। तथा सत्याग्रह के लिए तैयार हो गए। सरकार ने किसानों की दशा में सुधार हेतु एक जांच समिति बनाई तथा उसमें गांधी जी को भी शामिल किया। जांच समिति की अनुशंसाओं पर किसानों के पक्ष में सरकार द्वारा कदम उठाए गए। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, फटाफट नोट करिए और पढ़िए। फिर है हमारा खेड़ा सत्याग्रह। तो खेड़ा सत्याग्रह उन्नीस सौ अठारह में हुआ था। खेड़ा जिला गुजरात में स्थित है। गुजरात के खेड़ा जिला में खराब फसल के बावजूद किसानों से लगान की मांग की गई। देखिए फसल उन लोगों का खराब हो गया था, लेकिन फिर भी उन लोगों से टैक्स मांगा जा रहा था। इससे किसानों में व्यापक तनाव ने जन्म लिया। गांधी जी ने सरदार वल्लभ भाई पटेल की सहायता से किसानों के दुखों को दूर किया। अंततः सरकार ने सिर्फ उन्हीं किसानों से राजस्व की मांग की जो इसे देने में सक्षम थे। इन दोनों सत्याग्रहों में गांधी जी को व्यापक सफलता मिली। वे भारत के विभिन्न भागों की परिस्थितियों से अवगत हुए तथा उन्हें लगा कि भारत में सत्याग्रह का सफल प्रयोग किया जा सकता है। तो यहाँ पर पूछा तो नहीं गया था, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों को थोड़ा सा अहमदाबाद वाला जो सत्याग्रह था इसके बारे में भी बता देता हूँ कि अहमदाबाद सत्याग्रह 1918 में अहमदाबाद में हुआ था। अहमदाबाद सत्याग्रह अहमदाबाद के मिल मजदूरों के लिए हुआ था। अहमदाबाद में प्लेग फैल जाने के कारण मिल मजदूरों ने पलायन करना शुरू कर दिया। गांधी जी ने मिल मालिकों से बोनस देने का आग्रह किया, जिसे उन्होंने अस्वीकार कर दिया, मतलब नहीं बोनस दिया। इस पर गांधी जी ने अनशन प्रारंभ कर दिया। अंततः गांधी जी का अनशन सफल हुए और चौथे दिन से मिल मालिकों ने 35% बोनस देना स्वीकार कर लिया। तो ये हुआ था इस प्रकार से। इसके बाद देखिए हमारा जो अगला क्वेश्चन है क्या है कि खिलाफत आंदोलन से आप क्या समझते हैं। तो गांधी जी ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक हिंदी स्वराज में कहा था कि भारत में ब्रिटिश शासन की स्थापना भारतीयों के सहयोग से ही हुआ है। भारतीय यहाँ पर इनका मदद करते हैं, इसलिए यहाँ पर ब्रिटिश है, नहीं तो कब के ब्रिटिश चले जाते। अगर भारत के लोग अपना सहयोग वापस ले लें तो साल भर के भीतर ब्रिटिश सरकार खत्म हो जाएगी और भारत स्वतंत्र हो जाएगा। इस सोच के साथ महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की। इस आंदोलन के लिए सबसे पहले गांधी जी पूरे भारतीयों को एक साथ लाना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने हिंदू और मुसलमान को एक करना चाहा। इस उद्देश्य के लिए महात्मा गांधी ने मोहम्मद अली और शौकत अली से मिले, जो उस समय मुस्लिम के जवान राजनीतिक नेता थे। जब महात्मा गांधी ने उन्हें असहयोग आंदोलन के बारे में बताया तो गांधी जी को मुस्लिम का सहयोग भी मिल गया। ठीक है, असहयोग आंदोलन में मुस्लिमों का भी बहुत बड़ा योगदान था, इसलिए इसे खिलाफत आंदोलन भी कहा जाता है, क्योंकि उस समय खलीफा इस्लामिक विश्व के आध्यात्मिक नेता थे, इसलिए इसका नाम खिलाफत आंदोलन रखा गया। अगला जो प्रश्न है क्या कि रॉलेट एक्ट पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, ठीक है, या फिर ये प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है कि रॉलेट एक्ट क्या था, इसके विरुद्ध भारत में क्या प्रतिक्रिया हुई, या फिर प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है कि गांधी जी ने रॉलेट एक्ट का विरोध किस प्रकार किया। तो देखो भाई इसका उत्तर क्या होगा कि ब्रिटिश सरकार ने उन्नीस सौ उन्नीस में एक कानून पास किया जिसका नाम रॉलेट एक्ट था। भारत में क्रांतिकारियों के प्रभाव को समाप्त करने तथा राष्ट्रीय भावना, राष्ट्रीय भावना को कुचलने के लिए ब्रिटिश सरकार के न्यायाधीश सर सिडनी रॉलेट ने इस कानून को पारित किया। इस कानून के जरिए ब्रिटिश सरकार को राजनीतिक गतिविधियों को कुचलने और राजनीतिक कैदियों को दो साल तक बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद रखने का अधिकार मिल गया। रॉलेट एक्ट को काला कानून के नाम से भी जाना जाता है। इस एक्ट का विरोध निम्न प्रकार से किया गया। क्या क्या विरोध हुआ, इस, मतलब किस प्रकार से किया गया देखिए। पहला ही गांधी जी ने इस एक्ट के विरोध में सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया, ये हुआ पहला। दूसरा है कि विभिन्न शहरों में रैली जुलूस का आयोजन किया गया। तीसरा है कि रेलवे कर्मचारी हड़ताल पर चले गए तथा दुकानें बंद हो गई। तो इस प्रकार से इसका विरोध किया गया। देखिए आगे हमारा दांडी यात्रा, इसको दांडी यात्रा या फिर नमक यात्रा या फिर नमक मार्च या फिर दांडी मार्च भी इसको बोला जाता है। देखिए इसका यहाँ पर क्या क्या है मतलब यहाँ पर दांडी यात्रा, डांडी यात्रा, दांडी मार्च, डांडी मार्च, ठीक है, नमक यात्रा, नमक मार्च, कुछ भी आए क्वेश्चन तो आपको लिखना है ये वाला, ठीक है, ध्यान सुनिए। अंग्रेज सरकार ने नमक के ऊपर भी टैक्स लगा दिया था। इस टैक्स को रोकने के लिए महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 ईस्वी को दांडी यात्रा की शुरुआत की। दांडी यात्रा को दांडी मार्च या फिर दांडी सत्याग्रह भी कहा जाता है। इस यात्रा का उद्देश्य नमक कानून का उल्लंघन करना था, यानी कि नमक के ऊपर जो टैक्स लगा दिया था इसको खत्म करना था। स्वतंत्रता के लिए देश को एकजुट करने के लिए गांधी जी ने नमक को एक शक्तिशाली प्रतीक के रूप में देखा, क्योंकि नमक हमारे भोजन का अनिवार्य हिस्सा है, क्योंकि बिना नमक के भोजन बनेगा ही नहीं। ये इस यात्रा में गांधी जी अपने कुछ गिने चुने साथियों के साथ अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से समुद्री तटीय गांव दांडी तक पैदल चलकर गए। साबरमती आश्रम से दांडी की दूरी दो सौ चालीस किलोमीटर थी, जिसे गांधी जी ने पैदल 24 दिनों में पूरा किया। हर पड़ाव में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ नारेबाजी होती रही, जिससे राष्ट्रीय भावनाएं और उत्तेजित होती गई। इस यात्रा में धीरे धीरे भीड़ भी बढ़ती गई। जैसे ही 6 अप्रैल उन्नीस सौ तीस ईस्वी को समुद्र के पानी से नमक बनाया गया, सबको यह पता चल गया कि ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध सविनय अवज्ञा आंदोलन का बिगुल बज चुका है। तो भाई ये हो जाएगा इसका आंसर। अगला प्रश्न, गांधी जी के नमक सत्याग्रह के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर क्या प्रभाव पड़ा? देखो भाई, तो अंग्रेज सरकार ने नमक के ऊपर भी टैक्स लगा दिया। इस टैक्स को रोकने के लिए महात्मा गांधी ने 12 मार्च उन्नीस सौ तीस ईस्वी को दांडी यात्रा की शुरुआत की। दांडी यात्रा को दांडी मार्च या फिर दांडी सत्याग्रह भी कहा जाता है। गांधी जी के नमक सत्याग्रह के भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर निम्नलिखित प्रभाव पड़े। देख लो क्या क्या प्रभाव पड़ा था। पहला कि गांधी जी की इस यात्रा को प्रेस का भी बड़ा कवरेज मिला, जिसने पूरे देश में आजादी की लहर उठा दी। अगला पॉइंट है कि इस सत्याग्रह ने अंग्रेजी सरकार को हिलाकर रख दिया था और दुनिया में उत्सुकता जगा दी थी। गांधी जी के बावजूद पूरे देश में लोगों ने नमक बनाना शुरू कर दिया, ठीक है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम पर दांडी मार्च का प्रभाव अधिक पड़ा, क्योंकि नमक सत्याग्रह से भारतीय लोगों में देशभक्ति की भावना तेजी से जागने लगी। स्वतंत्रता सेनानी और देशभक्त देश को आजाद कराने के लिए बहुत उत्साहित हो गए थे। नमक कानून से देश में उत्साह की लहर दौड़ गई थी। नमक कानून तोड़ो आंदोलन के बाद महात्मा गांधी के नेतृत्व में 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया था। आगे चलकर स्वतंत्रता सेनानियों और देशभक्तियों, देशभक्तों ने अंग्रेजों की गुलामी से भारत को आजाद कराने के लिए जन धन और प्राणों की आहुति भी दी थी। यही कारण है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजों की गुलामी से भारत आजाद हुआ। ये हो जाएगा इसका आंसर। आगे चलिए, क्या कि दांडी यात्रा के उद्देश्य क्या थे? तो देखो भाई इसका आंसर क्या हो जाएगा कि अंग्रेज सरकार ने नमक के ऊपर भी टैक्स लगा दिया था। इस टैक्स को रोकने के लिए महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 ईस्वी को दांडी यात्रा की शुरुआत की। दांडी यात्रा को दांडी यात्रा या दांडी सत्याग्रह भी कहा जाता है। वही सब चीज बार बार रिपीट हो रहा है, जैसे कि मैं आपको बार बार कहता हूँ कि सब्जेक्टिव में एक क्वेश्चन आप दूसरे में चिपका सकते हैं। इस यात्रा का उद्देश्य नमक कानून का उल्लंघन करना था। स्वतंत्रता के लिए देश को एकजुट करने के लिए गांधी जी ने नमक को एक शक्तिशाली प्रतीक के रूप में देखा कि नमक हमारे भोजन का अनिवार्य हिस्सा है। जो अभी मैंने आप लोगों को बताया वही चीज है भाई। नमक गरीब से गरीब और अमीर से अमीर सभी धर्मों, जातियों, वर्गों, लिंगों और क्षेत्रों के लोगों के द्वारा प्रयोग में लाया जाता था। इस यात्रा में गांधी जी अपने कुछ गिने चुने साथियों के साथ अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से समुद्र तटीय गांव दांडी तक पैदल चलकर गए। साबरमती आश्रम से दांडी की दूरी 240 किलोमीटर थी, जिसे गांधी जी ने पैदल 24 दिनों में पूरा किया। हर पड़ाव में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ नारेबाजी होती रही, जिससे राष्ट्रीय भावनाएँ और उत्तेजित होती गई। इस यात्रा में धीरे धीरे भीड़ भी बढ़ती गई। नमक कानून को तोड़ने का मतलब था कि विदेशी दासता और ब्रिटिश शासन की अवज्ञा करना। दांडी में नमक कानून को भंग करने के बाद ही गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए निम्न उद्देश्यों या फिर कार्यक्रमों को पेश किया। क्या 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 था? तो पहला कि प्रत्येक गाँव में नमक बनाएँ, हर एक गाँव में नमक बनाने के लिए बोला था। महिलाएँ शराबों की दुकानों, अफीम के अड्डों और विदेशी वस्त्र की दुकानों पर धरना दें। छात्र शिक्षण संस्थानों का बहिष्कार करें और सरकारी नौकरी अपनी नौकर से इस्तीफा दें। विदेशी वस्त्रों की होली जलाएँ, सरकार को कर यानी कि टैक्स न दें। तो इस प्रकार से बोला गया। अगला प्रश्न, राष्ट्र स्वतंत्रता आंदोलन में क्या है, दांडी मार्च के महत्व का वर्णन करें। देखो भाई इसका उत्तर होगा, ऊपर में जो चीज बताया गया है वही सब चीज को रिपीट करके लिखना है कि अंग्रेज सरकार ने नमक के ऊपर भी टैक्स लगा दिया था। इस टैक्स को रोकने के लिए महात्मा गांधी ने 12 मार्च उन्नीस सौ तीस ईस्वी को दांडी यात्रा की शुरुआत की। दांडी यात्रा को दांडी मार्च या फिर दांडी सत्याग्रह भी कहा जाता है। इस यात्रा का उद्देश्य नमक कानून का उल्लंघन करना था। स्वतंत्रता के लिए देश को एकजुट करने के लिए गांधी जी ने नमक को एक शक्तिशाली, तो भाई जो मैंने आप लोगों को पढ़ाया वही सब चीजें देखिए, जो ऊपर में पढ़ा है ना कि नमक गरीब से गरीब और अमीर से अमीर, हर एक जाति धर्म जो भी लोग होते हैं सबको यहाँ पर ली करते हैं। ये यात्रा में गांधी जी अपने गिने चुने साथियों के साथ अहमदाबाद के अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से समुद्र तटीय गाँव दांडी तक पैदल चल गए। साबरमती आश्रम से दांडी की दूरी, बस वही सब चीजें जो मैंने आप लोगों को अभी बताया। देखिए नमक कानून को तोड़ने का मतलब था कि विदेशी दासता और ब्रिटिश शासन की अवज्ञा करना। फिर ठीक है वही सब चीज यहाँ पर लिखा गया है। अभी जो मैंने आप लोगों को बताया वही सब चीज देखिए हूबहू वही सब चीज यहाँ पर लिखा गया है। यहाँ पर थोड़ा अंतर के प्रभाव एवं महत्व, ये चीज अभी मैंने नहीं बताया था, इस चीज को देखिए प्रभाव और महत्व क्या था इसका। तो गांधी जी इस यात्रा को प्रेस का भी बड़ा कवरेज मिला, जिसने पूरे देश में आजादी की लहर उठा दी। इस सत्याग्रह ने अंग्रेजी सरकार को हिला कर रख दिया था और दुनिया में उत्सुकता जगा दी थी। जो अभी बताया गया वही सब चीजें, बस थोड़ा सा लिखने का तरीका, नजरिया देखने का थोड़ा अलग है। गांधी जी के बाद पूरे देश में लोगों ने नमक बनाना शुरू कर दिया, अभी बताया। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम पर दांडी मात्र दांडी मार्च का प्रभाव अधिक पड़ा, क्योंकि नमक सत्याग्रह से पहले देशभक्त की भावना थी, ये भी मैंने आपको बताया, ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया, देख लीजिए ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया। इसके बाद ये भी मैंने आप लोगों को बताया पॉइंट नंबर सिक्स, अभी मैंने आप लोगों को ऊपर में बताया, इसको भी नोट करिए आप लोग। ये भी हो गया। इसके बाद देखिए क्या है कि यही कारण यहाँ पे थोड़ा देखिए इस पॉइंट को कि नमक कानून तोड़ो, नमक कानून तोड़ो आंदोलन के बाद महात्मा गांधी के नेतृत्व में उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ किया गया था। आगे चलकर स्वतंत्रता सेनानियों और देशभक्तों ने अंग्रेजों अंग्रेजों की गुलामी से भारत को आजाद कराने के लिए जन धन और प्राणों की आहुति भी दी थी। यही कारण है कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजों की गुलामी से भारत आजाद हुआ। ये हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए भाई कितने तरीके से पूछा जा सकता है। गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन क्यों शुरू किया, उन घटनाओं का वर्णन करें जिनके चलते महात्मा गांधी को सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करना पड़ा।
या फिर महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए सविनय अवज्ञा आंदोलन का वर्णन कीजिए। तो चलो भाई देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या है क्या नहीं है। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन महात्मा गांधी के नेतृत्व में 1930 ईस्वी में चला गया। यह 12 मार्च 1930 ईस्वी को गांधी जी के दांडी मार्च से आरंभ हुआ था। यह आंदोलन निम्नलिखित उद्देश्यों को लेकर चलाया गया था। पहला कि उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में साइमन कमीशन भारत आया। इस कमीशन ने भारतीयों के विरोध के बावजूद अपनी रिपोर्ट प्रकाशित कर दी। इससे भारतीयों में असंतोष फैल गया, ये एक कारण हो गया। सरकार ने नेहरू रिपोर्ट की शर्तों को स्वीकार न किया। गांधी जी ने सरकार के सामने कुछ शर्तें रखी, परंतु वायसराय ने इन शर्तों को स्वीकार न किया। इसके विपरीत सरकार ने अपनी दमनकारी नीति जारी रखी। उदाहरण के लिए साइमन कमीशन का विरोध करने वाले भारतीयों पर भीषण अत्याचार किए गए। इन परिस्थितियों में गांधी जी ने सरकार के विरुद्ध सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ कर दिया। यह हो गया। अंग्रेजी सरकार ने लोगों द्वारा नमक बनाने पर रोक लगा दी थी और नमक पर कर लगा दिया था। इसका साधारण जनता पर बुरा प्रभाव पड़ा। गांधी जी सरकार के इस कानून तथा ऐसे कई अन्य अन्यायपूर्ण कानूनों का विरोध करना चाहते थे। वह सरकार को दिखाना चाहते थे कि जनता उसकी किसी भी गलत कानून का पालन नहीं करेगी। ये हो जाएगा इसका आंसर। आगे चलिए, गांधी जी जन साधारण की शक्ति को समझते थे। वह जानते थे कि आम जनता के सहयोग के बिना कोई भी आंदोलन सफल नहीं हो सकता। फिर राष्ट्रीय आंदोलन को सशक्त बनाने तथा अंग्रेजी सरकार को झुकाने के लिए समस्त भारतीय जनता का सहयोग आवश्यक था। सविनय अवज्ञा आंदोलन द्वारा गांधी सविनय अवज्ञा आंदोलन द्वारा गांधी जी देश की देश की समस्त जनता को राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल करना चाहते थे। ये हो जाएगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन वास्तव में उस समय तक का सबसे बड़ा जन संघर्ष था। इस आंदोलन में देश के सभी भागों तथा सभी वर्गों ने बढ़ चढ़ बढ़ चढ़ कर भाग लिया। लोगों ने बड़ी संख्या में जेल यात्रा की, परंतु सरकार के आगे घुटने टेकने से इनकार कर दिया। उन्नीस सौ चौंतीस में यह आंदोलन समाप्त हो गया। तो यह भी स्वतंत्रता सेनानियों का तब तक मार्गदर्शन करता रहा जब तक कि देश स्वतंत्र नहीं हो गया। आगे चलिए, अगला प्रश्न कि गोलमेज गोलमेज सम्मेलन क्यों बुलाया बुलाए गए, ये क्यों विफल हो गए? देखो भाई, गोलमेज सम्मेलन क्या था? जब नमक यात्रा हुई तब उसी के कारण अंग्रेजों को यह एहसास हुआ था कि जब उनका राज के एहसास हुआ था कि अब उनका राज बहुत दिन नहीं टिक सकेगा और उन्हें भारतीयों को भी सत्ता में हिस्सा देना पड़ेगा। इस लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए ब्रिटिश सरकार ने लंदन में गोलमेज सम्मेलनों का आयोजन शुरू किया। देखो भाई, यहाँ पर किस प्रकार से क्या क्या हुआ था। प्रथम गोलमेज सम्मेलन, प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से 13 जनवरी 1931 तक लंदन में आयोजित किया गया था। यह सम्मेलन कांग्रेस के बहिष्कार के फलस्वरूप 19 जनवरी 1931 को समाप्त हो गया था। इस सम्मेलन में 89 प्रतिनिधियों ने भाग लिया। दूसरा गोलमेज सम्मेलन क्या कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को शुरू हुआ था, जिसमें कांग्रेस ने भी भाग लिया था और 1 सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को समाप्त हुआ। यह सम्मेलन भी लंदन में ही हुआ था। तीसरा गोलमेज सम्मेलन क्या है भाई? तो तीसरा गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर 1932 ईस्वी से 24 दिसंबर 1932 ईस्वी तक चला। कांग्रेस ने इसमें भाग नहीं लिया क्योंकि आ, उसके सभी नेता जेल में बंद थे। गोलमेज की असफलता के कारण क्यों यह असफल हुआ था? प्रथम गोलमेज सम्मेलन वायसराय इरविन के सामने जो शर्तें रखी गई आ, उसमें आ, उनमें क्या था? सभी कैदियों की रिहाई और तट इलाके में नमक उत्पादन की अनुमति देना शामिल था, परंतु इसे स्वीकार नहीं किया गया। कांग्रेस ने प्रथम गोलमेज सम्मेलन का बहिष्कार किया था, ये भी एक कारण हो गया।
पहला गोलमेज सम्मेलन नवंबर उन्नीस सौ तीस में आयोजित किया गया, जिसमें देश के प्रमुख नेता शामिल नहीं हुए। इसी कारण पहला गोलमेज सम्मेलन असफल हो गया। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को शुरू हुआ था, जिसमें कांग्रेस ने भी भाग लिया था और एक दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस को समाप्त हुआ। यह सम्मेलन भी लंदन में ही था। यह सम्मेलन सांप्रदायिक समस्या पर विवाद के कारण असफल रहा। प्रत्येक दल और नेता अपने अपने पक्ष विचार रखते रहे, जिसका कुछ भी परिणाम नहीं निकल सका और गांधी जी खाली हाथ, खाली हाथ भारत लौट आए। यहाँ कर उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया। ये हो जाएगा इसका। फिफ्थ पॉइंट है कि तीसरा गोलमेज सम्मेलन सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी को लंदन में हुआ था। इस सम्मेलन में कांग्रेस के प्रतिनिधि भाग नहीं लेने के कारण भी ये असफल हो गया। अगला जो प्रश्न है भाई क्या है, देख लो कि भारत छोड़ो आंदोलन की व्याख्या करें। तो भारत छोड़ो आंदोलन द्वितीय विश्व युद्ध के समय आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को आरंभ किया गया था, जिसका मकसद भारत माँ को अंग्रेजों की गुलामी से आजाद कराना था। यह आंदोलन महात्मा गांधी की ओर से चलाया गया था। बापू ने इस आंदोलन की शुरुआत अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के मुंबई अधिवेशन से की थी। क्रिप्स मिशन की असफलता के बाद गांधी जी ने एक और बड़ा आंदोलन प्रारंभ करने का निश्चय ले लिया। इस आंदोलन को भारत छोड़ो आंदोलन का नाम दिया गया। भारत छोड़ो आंदोलन महात्मा गांधी द्वारा चलाए जाने वाला अंतिम एवं बड़ा आंदोलन था। इसमें उन्होंने अंग्रेजों को पूरी तरह से भारत छोड़ने पर जोर दिया। इसी आंदोलन के दौरान गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया। भारत छोड़ो आंदोलन में लोग अपने आप ही कूद पड़े। लोगों ने हड़ताल की और राष्ट्रीय गीतों नारों के साथ प्रदर्शन किए एवं जुलूस निकाले। इसमें छात्र, मजदूर और किसान जैसे हजारों साधारण लोगों ने भी हिस्सा लिया और इस आंदोलन में नेताओं की भी सक्रिय भागीदारी देखी गई। ये हो गया यहाँ पर। इसके बाद कि सरकारी आंकड़ों के अनुसार इस जन आंदोलन में 940 लोग मारे गए थे और 1630 घायल हुए थे, जबकि साठ हजार दो सौ उनतीस लोगों ने, लोगों ने गिरफ्तारी दी थी, मतलब इतना मतलब गिरफ्तार हुए थे। असहयोग आंदोलन की प्रकृति में परिणामों का वर्णन कीजिए। देखो भाई, असहयोग आंदोलन सितंबर उन्नीस सौ बीस में कोलकाता में राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विशेष अधिवेशन बुलाया गया था। इसमें असहयोग आंदोलन संबंधी प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था। गांधी जी ने अपनी पुस्त-, अपनी प्रसिद्ध पुस्तक हिंदी स्वराज में कहा था कि भारत में ब्रिटिश शासन की स्थापना भारतीयों के सहयोग से ही हुआ है और भारत के लोग अपना सहयोग वापस ले लें तो साल भर के भीतर ही ब्रिटिश सरकार क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। इस सोच के साथ महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की। इस आंदोलन के लिए सबसे पहले महात्मा गांधी, गांधी जी पूरे भारतीयों को एक साथ लाना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने हिंदू और मुसलमान को एक करना चाहा। जो भी ऊपर में मैंने आप लोगों को पढ़ाया वही सब चीजें। इस उद्देश्य के लिए महात्मा गांधी ने मोहम्मद अली और शौकत अली से मिले, जो उस समय मुस्लिम के जवान राजनीतिक नेता थे। जब महात्मा गांधी ने उन्हें असहयोग आंदोलन के बारे में बताया तो गांधी जी, गांधी जी को मुस्लिम का सहयोग भी मिल गया। असहयोग आंदोलन में मुस्लिमों का भी बहुत बड़ा योगदान था, इसलिए इसे खिलाफत आंदोलन भी कहा जाता था, जाता है कि उस समय खलीफा इस्लामिक विश्व के आध्यात्मिक नेता थे। असहयोग आंदोलन के कारण क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पर खिलाफत का मुद्दा हो जाएगा, रॉलेट एक्ट हो जाएगा, जलियांवाला बाग का हत्याकांड हो जाएगा, स्वराज की प्राप्ति हो जाएगी हो जाएगी। असहयोग आंदोलन के परिणाम क्या हुआ तो जनता का अपार सहयोग मिला। देश की शिक्षण संस्थाएं लगभग बंद सी हो गई क्योंकि छात्रों ने उनका त्याग कर दिया था।
राष्ट्रीय शिक्षा के एक नए कार्यक्रम की शुरुआत की गई। इस सिलसिले में काशी विद्यापीठ और जामिया मालिया जैसी संस्थाओं की स्थापना हुई। आ, कितने लोगों ने सरकारी नौकरियाँ छोड़ दी, विदेशी वस्त्रों की होली जलाई जाने लगी। इस आंदोलन में हिंदू और मुसलमान दोनों ने एक होकर भाग लिया। असहयोग आंदोलन पूरे जोर शोर से चल रहा था, परंतु महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया, क्योंकि धीरे धीरे असहयोग आंदोलन हिंसक होते जा रहा था। ठीक है, इसके बाद क्या अगला पॉइंट कि महात्मा गांधी अहिंसा और शांति के पुजारी थे, परंतु जब उन्हें पता चला कि उत्तेजित भीड़ ने चौरी चौरा के पुलिस थाने में थाने को आग लगाकर बाईस सिपाहियों की हत्या कर दी, तो ये परेशान हो उठे और, और असहयोग आंदोलन को वापस लेना ही उचित समझा। महात्मा गांधी 13 अप्रैल 1919 का जलियांवाला बाग का हत्याकांड भी नहीं भूले थे। वह नहीं चाह रहे थे कि इस तरह का घटना दोबारा हो, इसलिए गांधी जी असहयोग आंदोलन को वापस लेने के लेना ही उचित समझा। ये हो जाएगा। आगे चलिए अगला प्रश्न क्या है कि भारत स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी के योगदान का वर्णन करिए या फिर स्वाधीनता आंदोलन में गांधी जी की भूमिका पर प्रकाश डालिए। इसका उत्तर होगा महात्मा गांधी भारत राजनीतिक मंच पर उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ अड़तालीस तक इस कदर छाए रहे कि इस युग को भारत इतिहास का गांधी युग कहा जाता है। महात्मा गांधी का शांति और अहिंसा का सिद्धांत पूरे विश्व को प्रभावित किया। मोहनदास करमचंद गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। अठारह सौ इक्यानवे में उन्होंने इंग्लैंड से वकालत पास की और पहले राजकोट में और बाद में बम्बई में वकालत करने लगे। अठारह सौ तिरानवे में उन्हें दक्षिण अफ्रीका जाने का मौका मिला। वहां उन्होंने गोरों द्वारा किए जाने वाले रंगभेद की नीति का विरोध किया। भारत स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी के योगदान महत्वपूर्ण है, क्योंकि महात्मा गांधी ने कई आंदोलन का नेतृत्व किया जो निम्न प्रकार से है। एक है भाई सत्याग्रह, इसको परिभाषित कर लीजिए जो मैंने ऊपर में बताया है, ये आपको लिख नहीं देना है, ध्यान सुनो, यहाँ पर ये चीज आपको नहीं लिख देना है। अभी मैंने आप लोगों को सत्याग्रह आंदोलन के बारे में जो भी चीज बताया है, आप यहाँ पर चार लाइन, पांच लाइन, दस लाइन जितना आपको मर्जी आप लोग लिख दीजिएगा। फिर देखिए यहाँ पर एक तो ये हो गया, इसके बाद देखिए, इसके बाद है हमारा यहाँ पर दांडी यात्रा। दांडी यात्रा जो अभी मैंने आप लोगों को ऊपर में बताया उसका जितना भी पॉइंट आप लोग लिख सकते हैं लिख दीजिएगा, ठीक है। तीसरा है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन, जो अभी मैंने आप लोगों को ऊपर में पढ़ाया वही आप लोगों को सविनय अवज्ञा आंदोलन में लिख देना है। फोर्थ है खिलाफत आंदोलन, जो अभी पढ़ाया गया वही खिलाफत आंदोलन में वही चीज आपको लिखना है। फिर असहयोग आंदोलन अभी पढ़ाया गया, असहयोग आंदोलन वही चीज लिख दीजिएगा। भारत छोड़ो आंदोलन भी अभी पढ़ाया गया तो भाई उसको भी आप लोगों को वही लिख देना है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि जलियांवाला बाग का हत्याकांड। तो जलियांवाला बाग का जो हत्याकांड है तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। तो उन्नीस सौ उन्नीस में भारत में रॉलेट एक्ट के बाद एक और घटना घटी जो जलियांवाला बाग का हत्याकांड है। रॉलेट एक्ट एवं जलियांवाला बाग का हत्याकांड ये दोनों मिलकर पूरे भारत की नींव हिलाकर रख दी। जलियांवाला बाग का हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। इस दिन बहुत सारे लोग गांव, बहुत सारे गांव वाले अमृतसर के जलियांवाला बाग में बैसाखी का मेला देखने के लिए एकजुट हुए थे। यह मैदान चारों तरफ से बंद था। इस मैदान में आने और जाने का केवल एक ही द्वार था। इस बाग के अंदर एक कुआं भी था। शहर से बाहर होने के कारण वहां एकजुट लोगों को यह पता नहीं था कि इलाके में मार्शल लॉ लागू किया जा चुका था। जनरल डायर इस बाग में अपने सैनिकों के साथ हथियार सहित आए और भीड़ में अंधाधुंध गोलियां चला दी, जिसमें सैकड़ों लोग मारे गए। अंग्रेजों के ऐसे ही करने पर करने का एक ही मकसद था कि उनका डर भारतीयों पर कायम रहे, ताकि भविष्य में कभी कोई भारतीय विरोध न करे। परंतु भारतीयों ने जितने भी सरकारी इमारतें थी उन पर हमला करना शुरू कर दिया। जब महात्मा गांधी को पता चला कि सत्याग्रह आंदोलन को नकारा जा रहा है तो उन्होंने तो उन्होंने क्या है, सत्याग्रह, ये थोड़ा मिसप्रिंट है यहाँ पर क्या हो जाएगा, सत्याग्रह हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, सत्याग्रह, सत्याग्रह को वापस ले लिया, ठीक है, सत्याग्रह को क्या किया उन्होंने वापस ले लिया। ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। तो चलिए अब हम लोग अगले चैप्टर में चलते हैं और जो अगला जो चैप्टर है उसके हम लोग यहाँ पर कंप्लीट जितने भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा उसको हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए चैप्टर नंबर 14 जिसका नाम है विभाजन को समझना। यहाँ पर सबसे पहले एक नोट दिया गया है, क्या है कि 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संप्रभु संविधान की मांग की। देखो भाई पंडित जवाहरलाल नेहरू क्या करते हैं, 1938 में संप्रभु संविधान की मांग करते हैं। अब ये संप्रभु संविधान मतलब क्या हो गया, मतलब एक्चुअल में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि जो भारत देश का जो संविधान होगा वो पूरा का पूरी भारत देश का ही होना चाहिए। मतलब जब संविधान बनेगा तो उसमें किसी भी प्रकार का कोई अंग्रेज का हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए, मतलब कोई विदेशी उसमें नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1938 में संप्रभु संविधान की मांग की। और चीज यहाँ पर मैंने लिख दिया है कि 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संप्रभु संविधान की मांग की, अर्थात पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा भारत का जो संविधान होगा वह वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा। पहला बात क्या बोला था कि जो संविधान होगा भाई ये वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा। तो संविधान निर्माण में कोई बाहरी हस्तक्षेप नहीं होगा, यानी जो संविधान होगा वह पूरा पूरी भारत का ही संविधान होगा, उसमें कोई अंग्रेज अथवा विदेशी का हस्तक्षेप नहीं होगा। ये चीज आप लोग देख लीजिए, पहला बोला कि वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा और दूसरा बोला कि कोई यहाँ पर विदेशी या फिर अंग्रेज इसका हस्तक्षेप नहीं कर सकता है। अब देखिए जैसे कि 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संप्रभु संविधान का मांग कर दिया। अंग्रेजों ने क्या किया, पंडित जवाहरलाल नेहरू का ये जो मांग था इसको एक्सेप्ट कर लिया। कब, तो अगस्त 1940 को, इसलिए इसको बोला गया अगस्त प्रस्ताव। लेकिन अगस्त प्रस्ताव फेल हो जाता है। क्यों फेल हो जाता है, क्योंकि देखिए एक्चुअल में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने क्या बोला था, संप्रभु संविधान का मांग किया था, उसमें बोला गया था कि जो हमारे देश का जो संविधान होगा उसमें केवल केवल क्या होंगे, भारतीय होंगे। लेकिन अंग्रेजों ने बोला कि नहीं भाई भारतीय तो होंगे लेकिन साथ ही साथ मतलब अंग्रेज भी उसमें हो सकते हैं, इसलिए अगस्त प्रस्ताव फेल हो जाता है। देखिए यहाँ पर है, यहाँ पर नोट में कि अगस्त प्रस्ताव को भारतीय ने स्वीकार नहीं किया क्योंकि इस प्रस्ताव के आधार पर संविधान सभा में मुख्यतः भारतीय होंगे, अर्थात भारतीय के साथ साथ अन्य देशों के लोग भी संविधान सभा के सदस्य हो सकते हैं, इसलिए ये वाला जो है ना अगस्त प्रस्ताव ये हमारा फेल हो जाता है। इसके बाद आता है क्रिप्स प्रस्ताव। क्रिप्स प्रस्ताव क्या है, तो 1940 का अगस्त प्रस्ताव फेल हो जाने के बाद 1942 में क्रिप्स कमीशन का गठन हुआ, यानी क्रिप्स प्रस्ताव आया। इसके अध्यक्ष थे स्टेफोर्ड क्रिप्स थे, याद रखिएगा। इस प्रस्ताव को भी भारतीय द्वारा स्वीकार नहीं किया गया इसमें आ, क्योंकि इसमें दो खामियां थी। क्या क्या खामी था भाई, देखो पहला खामी इस, इसमें यह था कि इसमें बोला गया कि संविधान का निर्माण द्वितीय विश्व युद्ध के बाद होना, ठीक है, मतलब इसमें बोला गया कि जो संविधान है, संविधान हम लोग बना के कब देंगे, तो दूसरा विश्व युद्ध का जब खत्म, दूसरा विश्व युद्ध जब खत्म हो जाएगा उसके बाद, ठीक है, था। जबकि भारत का कहना था कि द्वितीय विश्व युद्ध के पहले क्यों नहीं, मतलब भारत के लोग बोलते नहीं हमें मतलब द्वितीय विश्व युद्ध से पहले ही चाहिए। ऐसे ही अंग्रेजों का कोई भरोसा नहीं था, इसलिए महात्मा गांधी ने इसे पोस्ट डेटेड चेक यानी कि दिवालिया बैंक का चेक का नाम दिया। ये हो गया एक बात। आगे चलिए, अगला जो है यहाँ पर क्या है, दूसरा नंबर में कि मुस्लिम लीग ने भी इसका विरोध कर दिया, क्योंकि मुस्लिम लीग की अपनी मांग थी कि भारत को दो हिस्सों में बांट दें तथा दोनों का अलग अलग संविधान होना चाहिए। इसके बाद हमारा आता है कैबिनेट मिशन, और इसी मिशन के तहत हमारे देश का संविधान बनता है। क्रिप्स मिशन फेल हो जाने के बाद उन्नीस सौ छियालीस में कैबिनेट मिशन का गठन किया गया। कैबिनेट मिशन के तीन सदस्य थे, एक तो लॉर्ड पैथिक लॉरेंस जो कि भारतीय सचिव, भारत के सचिव थे, सर स्टेफोर्ड क्रिप्स जो कि व्यापार बोर्ड के अध्यक्ष थे, और एक थे ए बी अलेक्जेंडर जो कि नौसेना मंत्री थे। ये चीज हो गया। कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे। इसी मिशन के तहत भारतीय संविधान का निर्माण किया गया। अब देखो भाई यहाँ पर ये जो प्रश्न है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि कैबिनेट मिशन पर टिप्पणी लिखें या फिर कैबिनेट मिशन के प्रस्तावों के प्रभाव की आलोचनात्मक समीक्षा करें या फिर कैबिनेट मिशन भारत क्यों भेजा गया था, आ, इसने क्या सुझाव दिए, कैबिनेट मिशन की प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालें या फिर उन्नीस सौ छियालीस में कैबिनेट मिशन द्वारा सुझाई गई योजना की समीक्षा कीजिए तथा कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने कैबिनेट मिशन की सिफारिशों को क्यों ठुकरा दिया, कारण स्पष्ट कीजिए। या फिर ये प्रश्न इनसे पूछा जा सकता है कि भारतीय राजनीति पर कैबिनेट मिशन प्रस्तावों के प्रभाव की आलोचनात्मक समीक्षा कीजिए। कैबिनेट मिशन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा भाई आपको यही चिपका देना है। देख लीजिए कितना सारा क्वेश्चन का एक ही आंसर हो रहा है। भारत देश के संविधान सभा का निर्माण कैबिनेट मिशन के तहत किया गया था। कैबिनेट मिशन का गठन उन्नीस सौ छियालीस में किया गया था। इसके तीन सदस्य तीन सदस्य थे स्टेफोर्ड क्रिप्स, पैथिक लॉरेंस और एबी अलेक्जेंडर। कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस का उद्देश्य क्या था? पहला, कैबिनेट मिशन का मुख्य उद्देश्य संविधान सभा का गठन करना था। कैबिनेट मिशन का गौण उद्देश्य भारत का विभाजन करना था। ब्रिटिश प्रांतों और देशी राज्यों को मिलाकर एक भारतीय संघ का निर्माण किया जाएगा। संविधान सभा के सदस्यों का निर्वाचन जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से होगा। संविधान सभा का एक सदस्य दस लाख जनसंख्या पर चुना जाएगा। संविधान सभा में कुल थ्री एटी नाइन सदस्य होंगे, इनमें से दो सौ छियानवे सदस्य निर्वाचित होंगे और तिरानवे सदस्य मनोनीत होंगे, जिसमें चौदह सदस्य राजस्थान से सम्मिलित थे। ये हो गया। आगे देखिए क्या है कि ब्रिटिश मिशन ने सांप्रदायिक दंगे को रोकने के लिए हिंदू मुस्लिम के बीच सत्ता साझेदारी की योजना बनाई। संघ के कार्यपालिका और विधानमंडल होगा, जिसमें ब्रिटिश प्रांत और देशी राज्यों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। अन्य सभी विषय सरकार के अधीन होंगे। संविधान सभा की बैठक दिल्ली में होगी और प्रारंभिक बैठक में अध्यक्ष एवं अन्य पदाधिकारियों का चुनाव कर लिया जाएगा। इसके बाद के माउंटबेटन योजना पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखेंगे और माउंटबेटन योजना क्या थी, इसके प्रमुख प्रावधानों का उल्लेख करें। देखो भाई क्या है माउंटबेटन योजना। मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को लॉर्ड माउंटबेटन ने भारत के वायसराय का पद ग्रहण किया। भारतीय नेताओं ने विचार विमर्श करने के पश्चात मई में वो इंग्लैंड गए और वहां से वापस आने पर उसने तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को एक योजना प्रस्तुत की जिसे माउंटबेटन योजना कहते हैं। अब इसका प्रावधान क्या क्या देखो, पहला है कि माउंटबेटन योजना के तहत भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था। इसी आ, इसी मतलब योजना के तहत, इसी प्लान के तहत भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था। लॉर्ड माउंटबेटन हिंदू और मुसलमानों के बीच एक समझौता करना चाहते थे। भारत का विभाजन भारतीय संघ और पाकिस्तान में कर दिया गया, कर दिया जाए। हिंदुस्तान की संविधान सभा दो हिस्सों में बटे बंट जाएगी, जो अपने अपने लिए संविधान तैयार करेगी। देशी रियासतों को यह अधिकार दिया गया कि वह या तो भारत में मिल जाए या फिर पाकिस्तान में मिल जाए या फिर अपने आप में स्वतंत्र रहे। बंगाल और पंजाब में हिंदू तथा मुसलमान बहुसंख्यक जिलों के प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों की अलग अलग बैठक बुलाई बुलाई जाए, उसमें से अगर कोई भी पक्ष प्रांत का विभाजन चाहेगा तो विभाजन कर दिया जाएगा। ये चीज़ हो जाएगा यहाँ पर आंसर। माउंटबेटन योजना के तहत यह निश्चित किया गया कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत और पाकिस्तान दो स्वतंत्र राज्यों की स्थापना स्थापना होगी। अगला क्वेश्चन, सर स्टेफर्ड क्रिप्स को भारत क्यों भेजा गया तथा उसकी असफलता का क्या कारण था? तो उन्नीस सौ चालीस का, उन्नीस सौ चालीस का अगस्त प्रस्ताव के फेल हो जाने के बाद उन्नीस सौ बयालीस में क्रिप्स कमीशन का गठन हुआ। ठीक है, फिर आगे क्या है, इस प्रस्ताव के अध्यक्ष स्टेफर्ड क्रिप्स थे। अभी मैंने आप लोगों को जो जो बताया भाई वही सब चीज़ यहाँ पर लिखा, देखिए इसमें दो दो क्या क्या खामियां थी वही सब चीज़ आप लोगों को लिख देना है। ठीक है, आपने लिख दिया होगा। उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश शासक क्यों भारत को आज़ाद करने के लिए विवश हुए? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश शासक भारत को आज़ाद करने के लिए विवश हुए, इसके निम्नलिखित कारण है। तो पहला है कि ब्रिटिश सरकार को यह अनुभव होने लगा था कि अब ये अधिक दिनों तक भारत में शासन नहीं कर सकते हैं, इसलिए उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश शासक भारत को आज़ाद करने के लिए विवश हुए थे। ये हो गया पहला कारण। दूसरा है कि ब्रिटिश शासक को भारत स्वतंत्रता सेनानियों से लगातार विरोध का सामना करना पड़ रहा था, जिससे ब्रिटिश शासक परेशानी, ब्रिटिश शासक परेशान होने लगे थे। अब उन्हें अनुभव होने लगा था कि अब ये भारत पर आगे शासन नहीं कर सकते हैं। ये हो गया। अगला है कि उन्हें महात्मा गांधी के नेतृत्व में देशभक्तों और कांग्रेसी नेताओं से विरोध का सामना करना पड़ रहा था, इसलिए ब्रिटिश शासकों ने भारत को आज़ाद करने का निर्णय ही ले लिया था। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लॉर्ड एटली ने 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को घोषणा की कि अंग्रेज जून उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी तक भारत छोड़ देंगे। अगला जो है यहाँ पर क्या है, पॉइंट नंबर फाइव है कि मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में लॉर्ड माउंटबेटन भारत में वायसराय बनकर आया, जिनका एकमात्र उद्देश्य था अतिशीघ्र भारत को पूर्ण स्वतंत्रता देना। आ, उसने कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग में समझौता कर एक रास्ता निकाला कि देश स्वतंत्र तो होगा किंतु एक नहीं रहेगा, बल्कि भारत और पाकिस्तान दो राष्ट्रों का निर्माण होगा। ठीक है, फिर आगे कि उन्होंने उन्होंने भारत की स्वाधीनता के लिए जो योजना बनाई उसे माउंटबेटन योजना कहा जाता है। ये बात हो गया। अगला देखिए, माउंटबेटन के ब्रिटिश सरकार से परमिशन लेकर तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को अपनी योजना प्रस्तुत कर दी, जिसे क्या है कांग्रेस और लीग दोनों ने स्वीकार किया है। माउंटबेटन योजना को 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में ब्रिटिश सम्राट ने का परमिशन दे दी। इस परमिशन के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम पास किया गया। इस अधिनियम के अंतर्गत ही भारत को आज़ादी मिली और भारत का विभाजन दो हिस्सों में हो गया। भारत और पाकिस्तान नामक दो राष्ट्र अलग अलग राष्ट्र बन गए। चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान को भारत से अलग करके उसे आज़ादी दे दी गई, जबकि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हुआ था। ये हो गया। अगला प्रश्न, क्या भारत का विभाजन अनिवार्य था, स्पष्ट करें, या फिर क्या भारत का विभाजन अपरिहार्य था? ये हो गया। इसका उत्तर होगा भारत का विभाजन अनिवार्य था। ठीक है, इसके निम्नलिखित कारण है। क्या है कि फूट डालो और शासन करो की नीति, यानी कि ब्रिटिश सरकारों ने क्या है कि शुरू से ही फूट डालकर और शासन करो की नीति का अनुसरण किया है। अंग्रेजों ने हिंदुओं और मुसलमानों के बीच घृणा पैदा करके उन्हें आपस में खूब लड़वाया है। ठीक है, यहाँ पर ये सब चीज़ आप लोग नोट करिए। मुस्लिम लीग के प्रयास, तो उन्नीस सौ चौबीस में मुसलमानों ने मुस्लिम लीग नामक संस्था की स्थापना की, स्थापना भी की, जिसके कारण हिंदी और मुसलमान में भेदभाव बढ़ने लगा। मुस्लिम लोग में सांप्रदायिकता फैलाने आरंभ कर दी। उन्नीस सौ चालीस ईस्वी तक हिंदू मुस्लिम भेदभाव इतना बढ़ गया कि मुसलमानों ने अपने लाहौर प्रस्ताव में पाकिस्तान की मांग की।
अगला यहाँ पर है क्या देख लो कि यहाँ पर दिया गया है कि कांग्रेस की कमजोर नीति मुस्लिम लीग की मांगे मदद प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और कांग्रेस इन्हें स्वीकार करती रही। कांग्रेस की ने लीग के प्रति दृष्टिकोण की जो नीति अपनाई वह देश की अखंडता के लिए घातक सिद्ध हुई। कांग्रेस की इसी कमजोर नीति का लाभ उठाते हुए मुसलमानों ने देश के विभाजन की मांग करनी आरंभ कर दी। ठीक है, ये हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर है सांप्रदायिक दंगे। मुस्लिम लीग के सांप्रदायिक दंगे दृष्टिकोण ने हिंदू मुसलमान में मतभेद उत्पन्न करने और अत्यंत पाकिस्तान के निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान दिया। ठीक है, पाकिस्तान की मांग मनवाने के लिए मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई प्रारंभ कर दी और क्या है कि सारे देश में सांप्रदायिक दंगे होने लगे। इस दंगे को केवल भारत विभाजन द्वारा ही रोका नहीं जा सकता। आगे देखिए लॉर्ड माउंटबेटन का प्रयास। ठीक है, तो मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान के निर्माण के लिए प्रत्यक्ष कार्रवाई प्रारंभ कर दिए जाने के कारण संपूर्ण देश में हिंसा की ज्वाला धधकने लगी थी। अतः लॉर्ड माउंटबेटन ने पंडित जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल को विश्वास दिला दिया कि मुस्लिम लीग के बिना शेष भारत को शक्तिशाली और संगठित बनाना अधिक उचित होगा। कांग्रेसी नेताओं को गृह युद्ध अथवा पाकिस्तान इन दोनों में से किसी एक का चुनाव करना था। यानी अगर पाकिस्तान रहता तो भाई गृह युद्ध होता और अगर पाकिस्तान को अलग कर दिया जाए तो यहाँ पर देश हमारा खंडित हो जाएगा। उन्होंने गृह युद्ध से बचने के लिए पाकिस्तान के निर्माण को स्वीकार कर लिया, यानी कि पाकिस्तान का निर्माण उन्होंने स्वीकार कर लिया। इस प्रकार अनेक कारणों के संयोजन ने देश के विभाजन को अपरिहार्य बना दिया था। तो इस प्रकार से भाई ये हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का आंसर और ये चैप्टर हमारा खत्म हो जाता है। चलिए आगे चलते हैं और देख लेते हैं हमारा लास्ट चैप्टर। ठीक है, ये हमारा लास्ट चैप्टर है जिसका नाम है संविधान का निर्माण। ठीक है, इसके बाद हमारा इतिहास का राम नाम सत्य हो जाएगा। बस आपको अच्छे तरीके से पढ़ना है और जाकर एग्जाम में हर एक चीज को लिख कर आना है। देखिए यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कितने तरीके से पूछा जा सकता है। पहला है कि संविधान का निर्माण करते समय संविधान सभा के सामने कौन कौन सी चुनौतियां थी, या फिर भारत संविधान के निर्माण में उठे किन्हीं चार महत्वपूर्ण मुद्दों को समझाएं, या फिर संविधान सभा के समक्ष बहस के प्रमुख विषयों पर एक आलोचनात्मक परीक्षण करें, या फिर संविधान निर्माताओं के सामने प्रमुख समस्याओं के बारे में बताएं। तो चलो भाई देख लेते हैं। पहला क्या है कि संविधान सभा में राष्ट्रभाषा को लेकर मतभेद हुआ था। कुछ लोग हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाना चाहते थे, परंतु कुछ लोग इसका विरोध कर रहे थे। अंत में यह सुझाव दिया गया कि हिंदी को भारत की राष्ट्रभाषा बना दी जाए, परंतु पंद्रह वर्ष तक सरकारी कार्यों में अंग्रेजी का प्रयोग होगा तथा प्रत्येक प्रांत को अपने कार्य के लिए कोई क्षेत्र भाषा चुनने का अधिकार होगा। तो ये हो गया पहला पॉइंट। ठीक है, ये चुनौतियों का सामना करना पड़ा। दूसरा कि संविधान में शक्तियों का बंटवारा तीन सूचियों में किया गया तथा केंद्र सरकार को राज्य सरकार सरकारों से शक्तिशाली बनाया गया। केंद्र सरकार को राज्य सरकार की तुलना में अधिक शक्ति देना था, लेकिन इस बात को लेकर भी बहुत मतभेद हुआ। अंत में केंद्र सरकार को शक्तिशाली बनाया गया और उसे राज्य सरकार के मुकाबले अधिक शक्तियां दी गई। तो भाई इस प्रकार से यहाँ पर हुआ था। फिर आगे चलिए, आगे देखिए क्या है कि संविधान सभा, हाँ, संविधान सभा में बहुत सारे नेता अलग निर्वाचन की मांग कर रहे थे, इसको लेकर भी बहुत मतभेद हुआ, लेकिन अंत में इस मांग को स्वीकार नहीं किया गया और संविधान सभा ने अस्पृश्यता का अंत, हिंदू मंदिरों को सबके लिए खोलना, निचली जातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया। ये सब चीज हो गया।
कर को लेकर यानी कि टैक्स को लेकर भी संविधान सभा में बवाल मच गया था। पहले यह नियम बनाया गया कि सारा कर केंद्र सरकार को ही मिलेगा, लेकिन बाद में राज्य सरकार को भी अपने स्तर में कुछ कर लेने का अधिकार दिया गया। इसको भी नोट करिए। फिर आगे देखिए क्या है कि भारत संविधान पर लगभग हर एक मुद्दे पर बहस हुआ, परंतु वयस्क मताधिकार पर किसी भी प्रकार का कोई बहस नहीं हुआ। इस पर सभी लोग की आम सहमति थी। ये हो जाएगा, नोट कर लीजिए। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए, यहाँ कितने तरीके से पूछा जा सकता है कि भारत संविधान की मुख्य विशेषताओं का मुख्य विशेषताओं पर प्रकाश डालें, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत संविधान के मूल सिद्धांतों पर प्रकाश डालें, या फिर भारत संविधान की प्रस्तावना में निहित मुख्य उद्देश्यों पर प्रकाश डालें, या फिर भारत संविधान की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करें। देखो भाई, किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाए, आंसर क्या होगा इस चीज को देखो। भारत संविधान की प्रमुख विशेषताएं, पहला है कि भारत संविधान एक लिखित संविधान है, ये हो गया। भारत संविधान में देश के नागरिकों को मौलिक अधिकार दिया गया है, दूसरा हो गया। भारत संविधान में देश के नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्य भी है। भारत संविधान में वयस्क मताधिकार का प्रावधान है। भारत संविधान में धर्मनिरपेक्ष का उल्लेख है। भारत का संविधान विश्व शांति चाहता है। भारत संविधान में अल्पसंख्यक के लिए विशेष प्रावधान है। संविधान द्वारा भारत में संसदीय संसदीय शासन प्रणाली की स्थापना की गई है। भारत संविधान कठोर और लचीला है। भारत संविधान लोगों का कल्याण चाहता है। भारत संविधान में न्यायपालिका स्वतंत्र रखा गया है। संविधान के प्रस्तावना में भारत को संप्रभुता, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, प्रजातांत्रिक गणतंत्र घोषित किया गया है। ये सब हो जाएगा, नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान के निर्माण में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की भूमिका का वर्णन कीजिए, या फिर संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की भूमिका का वर्णन करें। देखो भाई, इसका उत्तर होगा संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन किया गया। इस समिति के अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की नियुक्ति की गई। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने भारत संविधान क्या है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, ठीक है, यहाँ पर को लिखिए सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। यहाँ पर क्या लिख दीजिए आप लोग, को लिख दीजिए, ठीक है, जी को भारत संविधान का जनक कहा जाता है। यहाँ पर को लिख दीजिएगा तो ज्यादा अच्छा लगेगा पढ़ने में, को लिख दीजिए, इनको जनक कहा जाता है, भारत संविधान का जनक या फिर पिता आप लोग बोल लीजिए। संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की भूमिका निम्न प्रकार से थे, क्या थे भाई देखो, पहला कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे और, और संविधान सभा के महत्वपूर्ण सदस्य भी थे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दलितों के लिए एक अलग निर्वाचन क्षेत्र मांगा, उन्होंने छुआछूत का अंत किया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के कारण हिंदू मंदिरों को सभी जातियों के लिए खोल दिया गया। हमारे देश में दलितों का शोषण किया जाता था, उन्हें सही हक नहीं दिया जाता था, लेकिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के कारण उन्होंने अपना हक दिया गया और उनके साथ न्याय किया गया। निचली जाति के लोगों को सरकारी नौकरी में आरक्षण नहीं दिया जाता था, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ही आरक्षण का प्रावधान किया। ये हो जाएगा इसका आंसर। अगला प्रश्न है कि स्पष्ट कीजिए कि भारतीय संविधान केंद्र सरकार और राज्य सरकार के अधिकारों को किस प्रकार सुरक्षा प्रदान करता है, या फिर भारत के संघ ढांचे का झुकाव एक शक्तिशाली केंद्र की तरफ है, इस पर संक्षिप्त टिप्पणी दे। या फिर प्रश्न इसे पूछा जा सकता है कि भारतीय संविधान की एकात्मक विशेषताओं को लिखें, या फिर संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची को सविस्तार वर्णन करें। देखो भाई, बात करते हैं सबसे पहले संघ सूची। तो जिस सूची पर संघ सरकार या केंद्र सरकार कानून बनाती है उसे संघ सूची कहते हैं। इस सूची पर लगभग संतानवे विषयों पर चर्चा किया गया है, जिसमें से कुछ जो मेन मेन है, सुरक्षा है, वित्त है, संचार है, प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, मुद्रा, बैंकिंग, ये सब है। राज्य सूची में क्या है कि जिस सूची पर राज्य सरकार कानून बनाते हैं उसे राज्य सूची कहते हैं। इस सूची पर लगभग लगभग है मतलब कम बेसी हो सकता है थोड़ा बहुत, लगभग छियासठ विषयों पर चर्चा किया गया है इसमें, जिनमें कुछ विषय मुख्य है जैसे कि भूमि, कृषि, सिंचाई, व्यापार, वाणिज्य इत्यादि। समवर्ती सूची क्या हो गया कि जिस सूची पर केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार दोनों मिलकर कानून बनाते हैं उसे समवर्ती सूची कहते हैं। इस सूची पर लगभग सैंतालीस विषयों पर चर्चा किया गया है और इसके जो कुछ उदाहरण जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण, विवाह एवं तलाक, ये सब हो गया। पंडित जवाहरलाल नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव को एक ऐतिहासिक प्रस्ताव क्यों कहा जाता है, उल्लेख करें। या फिर ऐसे पूछा जाएगा क्वेश्चन कि नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव के लक्ष्य क्या थे, या फिर नेहरू द्वारा पेश किए गए उद्देश्य प्रस्ताव में व्यक्त उन आदर्शों की व्याख्या कीजिए जिनको भारत के संविधान निर्माण समय ध्यान में रखा जाना था। तो तेरह दिसंबर उन्नीस सौ चालीस ईस्वी को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के सामने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया। इसमें संविधान के मूल आदर्शों की रूपरेखा प्रस्तुत की गई थी जो इस प्रकार से है। जैसे भाई हम लोग बोलते हैं कि भारत, हम भारत के लोग भारत को, भारत को एक धर्म निरपेक्ष इस प्रकार से बोलते हैं। तो भारत को एक धर्मनिरपेक्ष देश के रूप में रखा गया है। नागरिकों को न्याय, समानता एवं स्वतंत्रता का आश्वासन दिया गया था। यह वचन दिया गया था कि अल्पसंख्यकों, दलितों, आदिवासियों, पिछड़े वर्गों के लोगों के लिए विशेष व्यवस्था की जाएगी। नेहरू ने अपने भाषण में भारत भारतीय संघर्ष की तुलना अमेरिका और फ्रांस की क्रांति से की। भारतीय संघ की संपूर्ण शक्ति जनता में निहित होगी। नेहरू ने किसी विशेष प्रकार के लोकतंत्र को अपनाने का विरोध किया। भारत विश्व शांति तथा मानव कल्याण के लिए हमेशा योगदान करेगा। भारत देशी रियासतों तथा ब्रिटिश भारत का एक संघ होगा। भारत के सभी लोगों को बिना किसी भेदभाव के आर्थिक तथा राजनीतिक न्याय का आश्वासन दिया गया। कानून के समक्ष समानता, अवसर की समानता, भाषण, अभिव्यक्ति, विश्वास तथा कर्म की स्वतंत्रता प्राप्त होगी। ये सब चीज हो गया। अगला प्रश्न क्या है कि भारतीय संविधान सभा ने भाषा विवाद को कैसे हल किया, या फिर संविधान सभा ने भाषा विवाद को हल करने के लिए क्या रास्ता निकाला। इसका उत्तर हो जाएगा कि भारत में अलग अलग राज्यों में अलग अलग भाषाएं बोली जाती है, जिसमें संविधान सभा में भाषा को लेकर कई महीनों तक वाद विवाद हुआ और कई बार तनातनी भी पैदा हो गई। शुरुआत में कांग्रेस तथा महात्मा गांधी हिंदुस्तानी भाषा को राष्ट्रभाषा बनाने के पक्ष में थे। यह हिंदी तथा उर्दू में उर्दू के मेल से बनी एक समृद्ध भाषा थी, जिसे भारत की जनसंख्या का एक बहुत बड़ा भाग बोलता और समझता था। परंतु उन्नीसवीं शताब्दी के अंत में ये भाषाएं धर्मों के साथ जुड़ गई। फिर भी महात्मा गांधी और कांग्रेस का इस भाषा के प्रति मोह कम नहीं हुआ। फिर अगला पॉइंट है कि देख लीजिए यहाँ पर क्या है कि संविधान सभा के अनेक सदस्य हिंदी को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिलवाना चाहते थे। संयुक्त प्रांत के एक कांग्रेसी सदस्य आर वी धुलेकर ने संविधान सभा के एक प्रारंभिक सत्र में ही हिंदी को संविधान निर्माण की भाषा के रूप में प्रयोग किए जाने की मांग की थी। धुलेकर की इस मांग का कुछ अन्य सदस्यों द्वारा विरोध किया गया। उनका तर्क था कि अनेक अनेक सभा के सभी सदस्य हिंदी नहीं समझते, इसलिए हिंदी संविधान निर्माण की भाषा नहीं हो सकती थी। ठीक है, ये हो जाएगा।
आगे है आ, इस प्रकार भाषा का मुद्दा तनाव का कारण बन गया और यह आगामी तीन वर्षों तक सदस्यों को उत्तेजित करता रहा। बारह सितंबर उन्नीस सैंतालीस ईस्वी को राष्ट्रभाषा के मुद्दे पर धुलेकर के एक भाषण से एक बार फिर तूफान उत्पन्न हो गया। इस बीच संविधान सभा की भाषा क्या समिति द्वारा अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की जा चुकी थी। अगर आगे यहाँ पर है कि फार्मूले ने, समिति ने राष्ट्रभाषा के मुद्दे पर हिंदी समर्थकों तथा हिंदी विरोधियों के मध्य उत्पन्न हुए गतिरोध को समाप्त करने के लिए एक फार्मूला विकसित कर दिया था। आ, समिति का सुझाव था कि देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी को भारत के राजकीय भाषा का दर्जा दिया जाए, किंतु समिति द्वारा इस फॉर्मूले की घोषणा नहीं की गई क्योंकि उसका विचार था कि हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए क्रमशः आगे बढ़ना चाहिए। फार्मूले के अनुसार क्या है भाई? फार्मूले के अनुसार यह निश्चित किया गया कि पंद्रह वर्षों तक सरकारी कार्यों में अंग्रेजी भाषा का प्रयोग जारी रखा जाएगा। प्रत्येक प्रांत को अपनी सरकारी कार्यों के लिए किसी एक क्षेत्रीय भाषा के चुनाव का अधिकार होगा। इस प्रकार संविधान सभा की भाषा समिति ने विभिन्न पक्षों की भावनाओं को संतुष्ट करने तथा सर्व स्वीकृत समाधान प्रस्तुत करने के उद्देश्य से हिंदी को राष्ट्रभाषा के स्थान पर राजभाषा घोषित किया। तो भाई ये रहा हमारा आज का वीडियो और यहाँ पर हमारा इतिहास खत्म हो जाता है। आगे मैं कोशिश करूँ कि आप लोगों को कुछ और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा दूं और जो कोडरमा वाला मॉडल चल रहा है उसको लेकर मैं आप लोगों को एक वीडियो दे दूं। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो लाइक कर, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।